गाइस तो आज हम लोग इस वीडियो में विटामिन्स को डीपली स्टडी करेंगे। सबसे पहले हम विटामिन में जो पढ़ने वाले हैं वो है माल न्यूट्रिशन। ये क्या होती हैं? वो ऑर्गेनिक कंपाउंड्स हैं जिनको हम बाहर से लेते हैं। ओके, मतलब ये हमारे शरीर के अंदर प्रेजेंट नहीं होते, इनको हम अपने खाने के साथ साथ लेते हैं। तो हमारे विटामिन को हम तीन के अंदर हमने इसको डिवाइड किया है, avitaminosis, hypovitaminosis and hypervitaminosis. A यहाँ पर किसको शो कर रहा है? एब्सेंस को, यानी कि जब हमारे शरीर में विटामिन नहीं होंगे तो हम उसको क्या बोलेंगे? एविटामिनोसिस। ये फर्दर टू तरीके के होते हैं, प्राइमरी और इनडायरेक्ट। प्राइमरी विटामिनोसिस हम जब बोलेंगे जब हमारे फूड के अंदर विटामिन्स की कमी हो जाती है, यानी कि हम लोग अपने खाने के अंदर विटामिन को कम ऐड करते हैं और काफ़ी टाइम से हम लोग उसे बहुत स्मॉल अमाउंट में ले रहे हैं तो हमारे अंदर विटामिन की कमी हो जाती है। दूसरा होता है इनडायरेक्ट, यानी कि ले रहे हैं विटामिन हमारी बॉडी द्वारा कंज्यूम नहीं किया जा रहा है। ओके, तो उसके बाद हम नेक्स्ट आते हैं हाइपोविटामिनोसिस पे। हाइपो में क्या होता है, जब हमारे अंदर विटामिन की डेफिशिएंसी हो जाती है तो हम उसको हाइपोविटामिनोसिस बोलते हैं, और जब एक्सेस में यानी कि ज़्यादा अमाउंट में प्रेजेंट हो जाते हैं तो हम उसको हाइपोविटामिनोसिस बोलते हैं। अब हम डिस्कस करेंगे टाइप ऑफ विटामिन्स। हम पहले भी पढ़ चुके हैं विटामिन दो तरीके के होते हैं, फैट सॉल्यूबल और वाटर सॉल्यूबल विटामिन। सबसे पहले हम पढ़ेंगे आज Fat Soluble Vitamins को। तो Fat Soluble Vitamin हमारे तीन तरीके के होते हैं, vitamin A, vitamin D, vitamin E और विटामिन के। सबसे पहले हम डिस्कस करेंगे विटामिन ए के बारे में। इसका और भी इसके और भी बहुत सारे नेम हैं, जैसे कि रेटिनॉल जो इसका साइंटिफिक नेम है, फिर हम इसको बोलते हैं vitamin of growth, anti xerophthalmic factor, anti infected factor. इसे हम कैसे याद कर सकते हैं इनके नाम को? सबसे पहला तो ये विटामिन का ही नाम है विटामिन ए। दूसरा हमें क्या लिखना है? Scientific name. तीसरा जो डेफिशिएंसी की वजह से जो डिजीज़ होती है उससे रिलेटेड हमें इसका नाम लिखना है। जैसे अगर विटामिन ए की डेफिशिएंसी हो जाए तो क्या होती है, ग्रोथ नहीं हो पाती, तो हम इसका क्या लिख सकते हैं, विटामिन ऑफ ग्रोथ, यानी कि ग्रोथ का विटामिन हो जाती है तो हम इसको क्या बोल सकते हैं, एंटी ज़ीरोप्थैल्मिक फैक्टर। अब ये किस किस चीज़ के अंदर पाए जाते हैं? सबसे ज़्यादा ये कैरेट के अंदर पाए जाते हैं, फिर fish, cod liver oil, egg yolk, milk, घी, ग्रीन वेजिटेबल्स। आपको जो कॉमनली हर विटामिन में चीज़ें मिलेंगी वो होगी आपकी फिश, मीट, एग, मिल्क और ग्रीन वेजिटेबल्स, यानी कि कोई भी विटामिन हो इन्हें तो आप लिख ही सकते हैं अगर आपको कुछ नहीं याद है तो। नेक्स्ट आती है इसकी कॉम्पोजिशन। ये दो अनसेचुरेटेड प्राइमरी अल्कोहल से मिलके बना है, A one and A two, जिन्हें हम क्या बोलते हैं, रेटिनोल। विटामिन ए को हम अल्फ़ा कैरेटीन भी बोलते हैं और विटामिन ए टू को हम बीटा कैरेटीन बोलते हैं। इनके जो मॉलिकुलर फॉर्मूला है वो कुछ ऐसे हैं। नेक्स्ट हम इसकी डेली रिक्वायरमेंट देखते हैं कि हमें एक दिन में कितनी विटामिन लेनी चाहिए। तो हमें कितनी ले जाना है? फाइव थाउजेंड I you लेनी चाहिए। वन आई यू हमारी point zero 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 three four four M G के इक्वल होती है। लेकिन अगर हमारे शरीर के अंदर विटामिन ए कुछ एक्सेस में प्रेजेंट हो जाता है, यानी ज़्यादा ही हम लोग ले लेते हैं, तो उससे क्या हो जाता है, हमारी बोन रिजॉर्प्शन हो जाती है और हाइपर कैल्केमिया हो जाती है। अगर इसकी डेफिशिएंसी हो जाए तो हमारा जो लीवर है वो भी डैमेज हो जाता है। अगर मैं एग्जांपल दूँ तो जो लोग ड्रिंक करते हैं यानी अल्कोहल कंज्यूम करते हैं, उन लोगों के अंदर विटामिन ए की कमी बहुत ज़्यादा हो जाती है, जिसकी वजह से उनका लीवर डैमेज हो जाता है। नेक्स्ट फंक्शन, ये क्या-क्या फंक्शन करते हैं? Important for body growth, body growth के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। जो हमारे रिप्रोडक्टिव ऑर्गन है उनको स्ट्रक्चरली और फंक्शनली मेंटेन करने के लिए इंपॉर्टेंट होता है। सीन बनाता है जो हमारे नाइट विज़न के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होती है। रेटिनोइक एसिड हमारा रेगुलेट करता है जीन एक्सप्रेशंस को। एंड लास्ट ये हमारा किस में हेल्प करता है? एक्ने और रिंकल्ड को सही करने में। नेक्स्ट हम देखते हैं कि विटामिन ए की डेफिशिएंसी से कौन सी कौन सी डिजीज़ हो सकती है। तो इससे सबसे पहले जो डिजीज़ होगी वो होगी ज़ीरोप्थैल्मिया। ज़ीरोप्थैल्मिया के अंदर होती क्या होता है, जो लैक्रिमल ग्लैंड फंक्शन नहीं कर पाती प्रॉपरली। सेकंड क्या होता है, बैक्टीरियल इन्फेक्शन हो जाता है हमें, और क्या अल्सरेशन हो जाती है कॉर्निया में। हमारी आई कॉर्निया है उसके अंदर हमें अल्सरेशन हो जाती है, जिसकी वजह से ब्लाइंडनेस हो जाती है, यानी हम देख नहीं पाते। सेकंड क्या है, नाइट ब्लाइंडनेस है, यानी कि रात के समय में हम नहीं देख पाएंगे। और थर्ड क्या है, हमारी ग्रोथ अच्छे से नहीं हो पाएगी, हमारा जो बॉडी वेट है वो लूज़ हो जाएगा और जो हमारी स्किन होगी वो टॉट स्किन हो जाएगी। नेक्स्ट हम बात करते हैं विटामिन डी की। इसको हम कैल्सिफेरॉल भी बोलते हैं, जो इसका साइंटिफिक नेम है, और हम इसको सनशाइन फैक्टर भी बोलते हैं। जो इसके मेन सोर्सेज हैं वो है कॉड लिवर ऑयल, घी, बटर, मिल्क, एग यॉक और यूवी रेडिएशंस। इसकी केमिकल कंपोजिशन क्या होगी, ये दो कंपोनेंट से मिलके बना है, डी टू और डी थ्री। डी टू को हम एरोगा कैल्सिफेरॉल भी बोलते हैं, जो किससे मिलके बनता है, एर्गोस्टेरोल से। और डी थ्री को हम क्लोरिकैल्सिड्रॉल भी बोलते हैं, जो किससे मिलके बना होता है, सेवन डी हाइड्रोकोलेस्ट्रॉल से। डेली रिक्वायरमेंट हमें इसको 400 आई यू की होती है। फंक्शन क्या होंगे इसके, ये कैल्शियम पोटेशियम बैलेंस करके रखता है हमारी बॉडी फ्लूइड के अंदर, और ये हमारी बॉडी के अंदर कैल्शियम की एब्जॉर्प्शन को इंक्रीज़ कर देता है, जिसकी वजह से हमारी जो बोन्स है या हमारे टीथ हैं वो हेल्दी रहते हैं। थर्ड क्या करता है, गैस्ट्रिक सिक्रीशन को भी इंक्रीज़ कर देता है। अगर हमारे अंदर विटामिन डी की कमी हो जाए तो रिकेट डिजीज़ हो जाती है। रिकेट में क्या होता है, बच्चों की जो बोन्स है वो बहुत ही ज़्यादा फ्लेक्सिबल हो जाते हैं, इतनी फ्लेक्सिबल हो जाती हैं कि वो खुद का बॉडी वेट तक भी नहीं कैरी कर पाते, और इसकी वजह से उनकी नौकनी और बोलेग हो जाती है। सेकंड क्या होता है, जो प्रेग्नेंट वुमेन्स होती हैं उनके अंदर ओस्टियोमलेशिया हो जाती है। इसके अंदर जो उनका पेल्विक गर्डल है वो बहुत ही ज़्यादा अफेक्ट होता है, बहुत सॉफ्ट हो जाती है वहाँ की बोन, और जिसकी वजह से पार्चुरेशन में बहुत ज़्यादा दिक्कत आती है।
नेक्स्ट हम बात करते हैं विटामिन ई की। इसका साइंटिफिक नेम है टोकोफिरोल। इसको हम एंटी स्टेरिलिक फैक्टर भी बोलते हैं, फर्टिलिटी फैक्टर बोलते हैं और और ब्यूटी विटामिन भी बोलते हैं। इसके मेन सोर्सेज हैं vegetable seed oil, green leaf vegetables. Chemical composition होगी ये थ्री अनसेचुरेटेड अल्कोहल से मिलके बना हुआ है, अल्फा, बीटा और गामा टोकोफिरोल। डेली रिक्वायरमेंट हमें इसकी सिर्फ 15 आईयू की होती है। विटामिन ई एक एंटीऑक्सीडेंट का काम करता है जो ब्राउन पिगमेंटेशन को भी प्रिवेंट करता है और जो हमारी स्किन पर रिंकल्स या स्कार्स हो जाते हैं उनको भी रिमूव करने में ये हेल्प करता है और ये हमारी गोनैड्स की नॉर्मल फंक्शनिंग में भी हेल्प करता है। अगर इसकी डेफिशिएंसी हो जाती है वुमेंस के अंदर तो उनके अंदर रिवर्सिबल स्टेरिलिटी हो जाएगी या जो या लैक्टेशन डिसऑर्डर हो जाएगा। यानी कि लैक्टेशन क्या होता है, जब मदर बेबी को फीड करती है मिल्क के साथ उसको हम लैक्टेशन बोलते हैं। ओके, मेल के अंदर भी क्या होगा, स्टेरिलिटी कोज हो जाएगी। लेकिन अगर विटामिन ई हम ज़्यादा अमाउंट में खा लेते हैं तो उससे जो हमारे गोनैड्स हैं या हमारी न्यूरोमस्कुलर सिस्टम है उसके अंदर प्रॉब्लम कोज हो जाती है। नेक्स्ट हम डिस्कस करते हैं विटामिन के। इसका साइंटिफिक नेम है फाइलोक्विनॉन और हम इसको एंटी हेमरेजिक फैक्टर भी बोलते हैं या नेप्थाक्विनॉन भी बोलते हैं। विटामिन के हमारा ज़्यादा ग्रीन लीफ वेजिटेबल्स में मिलता है और किससे मिलता है, इंटेस्टिनल बैक्टीरिया से। नेप्थाक्विनॉन के दो डेरिवेटिव से मिला है हमें, पहला है K one and K two. K one को हम फाइलोक्विनॉन बोलते हैं जो किसके अंदर पाया जाता है, ज़्यादातर ग्रीन लीफ वेजिटेबल्स में, एंड के टू मेनाक्विनॉन है, ज़्यादातर इंटेस्टिनल बैक्टीरिया के अंदर पाया जाता है। डेली रिक्वायरमेंट हमको इसकी सिर्फ पॉइंट ज़ीरो सेवन से पॉइंट फोर्टीन एम जी की ही होती है। ये हमारी प्रोथ्रोम्बिन फॉर्मेशन में हेल्प करता है और एक्ट करता है कोएंजाइम क्यू की तरह। इसकी डेफिशिएंसी से हमें थ्रोम्बेनेमिया हो जाती है। इसके अंदर क्या होती है, जो ब्लड है वो क्लॉट नहीं होता है। डेफिशिएंसी से जो हमारी सेल्स की ब्लड क्लॉटिंग की कैपेसिटी है वो लूज़ हो जाती है, क्योंकि वो प्रोथ्रोम्बिन ही फॉर्म नहीं कर पाती और प्रोथ्रोम्बिन और प्रोथ्रोम्बिन तो हमारा कोगुलेटिंग फैक्टर होता है।